हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे t20worldcup 2024 के 22वें मुकाबले के बारे में। जी हां दोस्तों, जो कि खेला जाएगा पाकिस्तान और कनाडा का बीच में। बताएंगे इस मुकाबले से जुड़ी हर जानकारियों के बारे में, जिसकी मदद से आप बना सकते हैं परफेक्ट Fantasy Playing 11। लेकिन इससे पहले दोनों टीमों के बारे में बात कर ली जाए। हम आपको बता दें कि दोनों ही टीमें ग्रुप स्टेज के ग्रुप ए से आती है और अगर अभी ग्रुप स्टेज के इस, अ, पॉइंट्स टेबल पर नजर डालें तो आपको कुछ इस तरह से दिख सकता है कि कनाडा अभी तीसरे स्थान पर है, वहीं पाकिस्तान सबसे नीचे से दूसरे स्थान यानी कि चौथे स्थान पर काबिज है। एक और जहां कनाडा अपने इस ग्रुप स्टेज में खेले गए दो मुकाबले में एक मुकाबले जीत चुकी है, वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान को दोनों मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है। यानी कि कनाडा के पास तो दो पॉइंट्स हैं, वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान के पास एक पॉइंट्स भी नहीं है। ऐसे में हम आपको बताते चले कि ये दोनों ही टीमें जो कि अपना ग्रुप स्टेज का मुकाबला खेलने वाली है, इसमें आप तजुर्बा तो कह सकते हैं कि पाकिस्तान के पास बहुत है, लेकिन वहीं दूसरी ओर कनाडा भी एकदम से ऐसी नहीं है कि हार मानने वाली टीम है। और अभी जिस हिसाब से पाकिस्तान का प्रदर्शन रहा है, चाहे वह यूएसए के खिलाफ हो, चाहे वह इंडिया के खिलाफ हो, इंडिया के खिलाफ match में तो ऐसा था कि पाकिस्तान के पास match जो है सो परोस दिया गया था, लेकिन पाकिस्तान के बल्लेबाजों ने बहुत ही खराब प्रदर्शन किया। ऐसे में जिस तरह से प्रदर्शन अभी दिखाई दे रहे हैं पाकिस्तान टीम के, ये बड़ा आश्चर्य वाला नहीं होगा अगर कनाडा जो है सो पाकिस्तान को हरा दे। खैर दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि यह t20world cup का 22वां मुकाबला होने वाला है। वहीं आपको बताते चले कि यह मुकाबला Nassau county international cricket stadium में खेला जाएगा, वही स्टेडियम में जहां भारत पाकिस्तान का match आपको देखने को मिला था। और आपने कैसे देखा कि यहाँ पे बड़ा लो स्कोरिंग मुकाबले होते हैं। अभी तक जो है सो इस, यहाँ पे जो मुकाबला देखा गया है वह काफी लो स्कोरिंग रहा है। ऐसे में आप, में आपको यह भी मुकाबला काफी लो स्कोरिंग देखने को मिल सकता है और ऐसे मुकाबले में आपको गेंदबाज काफी अच्छे प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगर मुकाबले पर आ जाएं तो सबसे पहले हम पिच के बारे में ही बात कर लेते हैं, जो Nassau, अ, काउंटी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है। जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे जो है सो बड़ा डिफिकल्ट फेस होता है वहाँ बैटर्स, बैटर्स के लिहाज से। जैसा कि आपको मालूम है कि बैटर्स को यहाँ पे बड़ा डिफिकल्ट फेस करना पड़ता है, अ, रन्स बनाने के दृष्टिकोण से। आपको यहाँ बल्लेबाज जो है सो बड़े अच्छे प्रदर्शन करते हुए दिखाई नहीं देंगे। वहीं दूसरी ओर यहाँ पेस बहुत अच्छा मिलता है, सीम पोजीशन यहाँ का अच्छा है। ऐसे में ये पिच जो है सो काफी मदद करता है तेज गेंदबाजों को। इसके अलावा स्पिनर्स भी आपको यहाँ अच्छा करते हुए दिखाई देंगे, विकेट लेते हुए दिखाई देंगे। ऐसे में आप उम्मीद कर सकते हैं कि एक एवरेज स्कोर जो है सो इस पिच का 108 के आसपास रहे, उसके ज्यादा, उससे ज्यादा जाने की उम्मीद नहीं है कि उससे ज्यादा जाएगी। इसके अलावा अगर अभी तक नसाउ स्टेडियम के, अ, स्टैट्स के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि 5 match खेले जा चुके हैं, जहां बैटिंग फर्स्ट करते हुए 2 मुकाबले जीते गए, वहीं बैटिंग सेकंड करते हुए 3 मुकाबले जीते गए हैं। हाईएस्ट टोटल जो है सो 137 रन रहा है 3 विकेट के नुकसान पर। बता दें कि कनाडा का नाम ही ये दर्ज है जो कि आयरलैंड के खिलाफ आया था और कनाडा का मुकाबला ही खेले जा, खेला जाना है पाकिस्तान के खिलाफ। वहीं लोवेस्ट टोटल 77 रन है श्रीलंका ने बनाया था साउथ अफ्रीका के खिलाफ। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर आप देख सकते हैं कि 103 रन है, वहीं एवरेज सेकेंड इनिंग स्कोर आप देख सकते हैं कि यहाँ 100 रन का है। यहाँ यानी कि एक एवरेज एवरेज स्कोर आपको 100 110 के बीच का ही रहने को दिख सकता है। इसके अलावा हाईएस्ट चेज जो है सो 106 रन किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टैट्स को। तो ये तो रही टीम की स्टैट्स के बारे में, लेकिन चलिए सबसे पहले दोनों टीमों के एक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में जान लेते हैं। शुरुआत कनाडा से करते हैं। कनाडा की एक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन में आपको बल्लेबाजों में दिख सकते हैं एरन जॉनसन, नवनीत धलीवाल, प्रगत सिंह, निकोलस किर्टन। वहीं ऑलराउंडर में आप श्रेयस मोवा जो कि विकेट कीपर भी हैं, उसके बाद दिलप्रीत बाजवा, साद बिन जफर यह खिलाड़ी इस टीम का कप्तान है, वहीं दिल्लोन हेलगर। इसके अलावा आप गेंदबाजों में कलीम साना, जुनैद सिद्दीकी और जेरेमी गोर्डन को देख सकते हैं। अगर पाकिस्तान की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में बात कर ली जाए तो मुझे नहीं लगता है कि कोई बदलाव होने वाला है। आपको बल्लेबाजों में आपको कप्तान babar azam, मोहम्मद रिजवान, सईम अयूब, उस्मान खान, फ़खर जमान दिख सकते हैं। वहीं ऑलराउंडरों में आपको इफ्तिखार अहमद और सदाब खान दिख सकते हैं। गेंदबाजों में आपको शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, मोहम्मद आमिर और हारिस रऊफ दिखाई दे सकते हैं। पिछले मुकाबले में पाकिस्तान के गेंदबाजों ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और भारतीय टीम को 103 के 100 माफ़ कीजिएगा 119 के स्कोर पर रोक दिया था। ऐसे में आप कह सकते हैं कि गेंदबाजों का प्रदर्शन प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा था, चाहे वह पाकिस्तान के साइड के हो या फिर चाहे वह भारत के साइड के हो। लेकिन वहीं दूसरी ओर इस पिच पर दोनों के बल्लेबाज जो है सो अच्छे प्रदर्शन करते हुए नहीं दिखाई दिए थे। पाकिस्तान का खेमा उसका बल्लेबाज भी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था, वहीं भारत का खेमा उसका बल्लेबाज भी अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था। हालांकि लो स्कोरिंग match था। तो दोस्तों ये तो रही PITCH REPORT के बारे में हमने आपको बता दिया, उसके साथ ही हमने आपको एक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन में भी बताई। उम्मीद है कि आपको यह मदद करेगा आपको एक Fantasy Playing 11 बनाने के दृष्टिकोण से। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा, धन्यवाद।